Sanjiv Bhatt वही आईपीएस अफसर जिन्होंने 2002 में हुए Gujarat दंगों में तत्कालीन मुख्यमंत्री narendra modi की भूमिका पर साल 2011 में सवाल खड़े किए थे और उसी साल इन्हें निलंबित भी कर दिया गया। अब इन्हें एक केस में 20 साल की सजा सुना दी गई है। 2002 के Gujarat दंगों में मोदी की भूमिका पर सवाल उठाने के बाद निलंबित हो जाने और अब 20 साल की सजा हो जाने में क्या कनेक्शन है, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है निवेदिता शांडिल्य और आप देख रहे हैं Molitics. Sanjiv Bhatt आईआईटी मुंबई से पोस्ट ग्रेजुएट हैं और साल 1988 में भारतीय पुलिस सेवा में आए और उन्हें Gujarat काडर मिला। ये राज्य के कई जिलों, पुलिस आयुक्त के कार्यालय और अन्य पुलिस इकाइयों में काम कर चुके हैं। दिसंबर 1999 से सितंबर 2002 तक Gujarat राज्य के खुफिया ब्यूरो में उपायुक्त के रूप में कार्यरत थे। Gujarat के आंतरिक सुरक्षा से जुड़े सभी मामले इनके अधीन थे। इनमें सीमा सुरक्षा और तटीय सुरक्षा के अलावा वीवीआईपी लोगों की सुरक्षा भी शामिल थी। इस दायरे में मुख्यमंत्री की सुरक्षा भी आती थी। संजीव भट्ट नोडल अफसर भी थे जो कई केंद्रीय एजेंसियों और सेना के साथ खुफिया जानकारियों का आदान प्रदान भी करते थे। जब साल 2002 में Gujarat में दंगे हुए थे, उस समय भी संजीव भट्ट इसी पद पे थे। Gujarat दंगों के बाद से ही narendra modi पर संजीव भट्ट लगातार सवाल उठाते रहे हैं। इसी के चलते साल 2011 अप्रैल में इन्होंने अल्पसंख्यक आयोग, नानावती आयोग और सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की, जिसमें कहा गया था कि 2002 के दंगों के दौरान Gujarat सरकार द्वारा पुलिस को जानबूझकर ढील दी गई थी। इन्होंने दावा किया कि godhra kand के बाद 27 फरवरी 2002 की शाम मुख्यमंत्री के आवास पर हुई एक सुरक्षा बैठक में वो मौजूद थे। इसमें मोदी ने कथित तौर पर पुलिस अधिकारियों से कहा था कि हिंदुओं को अपना गुस्सा उतारने का मौका दिया जाना चाहिए। माना जाता है कि मोदी सरकार और संजीव भट्ट के बीच संबंध इस याचिका के बाद तल्ख हो गए। बाद में साल 2011 में ही संजीव भट्ट को बगैर अनुमति के ड्यूटी से अनुपस्थित रहने और सरकारी वाहन का दुरुपयोग करने के आरोप में निलंबित कर दिया गया और 30 सितंबर 2011 को संजीव भट्ट को उनके घर से गिरफ्तार कर लिया गया। ये गिरफ्तारी उनके साथ काम कर चुके एक कांस्टेबल केडी पंत की ओर से दर्ज पुलिस रिपोर्ट के आधार पर की गई थी। इस रिपोर्ट में संजीव भट्ट पर आरोप लगाए गए थे कि उन्होंने दबाव डालकर मोदी के खिलाफ हलफनामा दायर करवाया। संजीव भट्ट की पत्नी श्वेता भट्ट के मुताबिक गिरफ्तारी के दूसरे दिन भी पुलिस उनके घर की तलाशी लेने पहुंची थी, लेकिन वारंट के बारे में पूछने पर पुराना वारंट दिखाया गया। उन्होंने पुलिस पर बार-बार तलाशी करके परेशान करने का आरोप लगाया था। श्वेता भट्ट का कहना था कि एक वारंट पर आप दो बार तलाशी नहीं ले सकते हैं, ये हमें परेशान करना है। इसके बाद साल 2012 में इनके खिलाफ एक और पुराना केस खोल दिया गया, जिस पर Gujarat हाईकोर्ट ने 2011 तक रोक लगा रखी थी। दरअसल नवंबर 1990 में जब भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी ने जाम जोधपुर शहर में अपनी रथ यात्रा निकाली, तब इन्होंने दंगा करने के आरोप में लगभग डेढ़ सौ लोगों को हिरासत में ले लिया था। हिरासत में लिए गए लोगों में से एक थे प्रभुदास वैष्णानी, जिसको नौ दिनों के बाद जमानत पर रिहा कर दिया गया और कथित तौर पर उनकी रिहाई के दस दिन बाद एक अस्पताल में इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। उसके बाद प्रभुदास वैसनानी के भाई अमृतलाल ने तब संजीव भट्ट और आठ और पुलिसकर्मियों के खिलाफ हिरासत में यातना देने का आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज कराई थी। कथित हिरासत में यातना के कारण प्रभुदास वैष्णानी की मौत से संबंधित मामले में जामनगर पुलिस के तत्कालीन अतिरिक्त अधीक्षक संजीव भट्ट को हिरासत में ले लिया गया। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार संजीव भट्ट को उन्नीस सौ पंचानवे में इसमें एक मजिस्ट्रेट द्वारा दोषी पाया गया, लेकिन Gujarat उच्च न्यायालय ने इसे खारिज कर दिया और 2011 तक मुकदमे पर रोक लगाए रखी थी। इसके बाद 2012 में यह रोक हटा दी गई। इसके बाद साल 2015 में आए एक कथित अश्लील वीडियो को लेकर संजीव भट्ट को पहले Gujarat सरकार ने कारण बताओ नोटिस जारी किया। नोटिस में कहा गया कि वे अपनी पत्नी के अलावा किसी अन्य महिला के साथ रिश्ते पर सफाई दें। हालांकि भट्ट ने कथित अश्लील वीडियो में खुद के होने से इनकार कर दिया था और कहा था कि वीडियो में मौजूद आदमी उनकी तरह दिखता है पर वे स्वयं उसमें नहीं हैं। तब उन्होंने Gujarat सरकार पर राजनैतिक द्वेष के कारण कार्रवाई करने का आरोप लगाया था। वीडियो के मामले में उनका कहना था, ये वीडियो सबसे पहले मई 2014 में सामने आया था। इसे तेजिंदर पाल बग्गा के ट्विटर अकाउंट से अपलोड किया गया था। बग्गा नमो पत्रिका के संपादक हैं और दक्षिणपंथी संगठन भगत सिंह क्रांति सेना से जुड़े हुए हैं। बाद में उसी साल संजीव भट्ट को 19 अगस्त 2015 को पद से बर्खास्त कर दिया गया। बर्खास्त करने का कारण बताया गया अपने जूनियर पुलिस अधिकारी से गलत हलफनामा दाखिल करवाना और Gujarat के उस समय के एडवोकेट जनरल तुषार मेहता का जीमेल हैक करवाना। बर्खास्त होने के बाद इन पर मुकदमा चलाने का रास्ता साफ हो गया और प्रभुदास वैसनानी वाले केस की सुनवाई एक बार फिर से होने लगी। इसके अलावा साल 2018 में इन पर एक और मुकदमे के चलते स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम एसआईटी का गठन किया गया। देखिए, पूर्व आईपीएस अधिकारी संजीव भट्ट पर राजस्थान के वकील सुमेर सिंह राजपुरोहित को फंसाने के लिए ड्रग्स प्लांट करने के आरोप थे। दरअसल उन्नीस सौ छियानवे में Banaskantha पुलिस ने Palanpur के एक होटल के कमरे से ड्रग्स की बरामदगी की थी। पुलिस के अनुसार आरोपित वकील भी उसी कमरे में रह रहा था। उस समय संजीव भट्ट Banaskantha जिले के पुलिस अधीक्षक के रूप में कार्यरत थे। उनके अधीन जिला पुलिस ने राजस्थान के वकील सुमेर सिंह राजपुरोहित को इस मामले में एनडीपीएस एक्ट के तहत गिरफ्तार कर लिया था। बाद में राजस्थान पुलिस ने कहा कि राजपुरोहित को Banaskantha पुलिस ने राजस्थान के पाली में स्थित एक विवादित संपत्ति को स्थानांतरित करने के लिए मजबूर किया था इसी मकसद के लिए पुरोहित को झूठा फंसाया गया था। हालांकि यह मामला उन्नीस सौ छियानवे का होने के बावजूद इसमें कोई खास कार्रवाई नहीं हुई, जिसके बाद 2018 में Gujarat हाईकोर्ट के आदेश के बाद एक एसआईटी बनाई गई। इसके बाद संजीव भट्ट को पुलिस कार्रवाई का 2018 में फिर से सामना करना पड़ा, जब उन्हें 5 सितंबर 2018 को सीआईडी ने गिरफ्तार कर लिया। 2 नवंबर 2018 को एसआईटी ने अपनी जांच पूरी कर दी। उस समय कहा गया कि उन्नीस सौ अंठानवे Palanpur drug planting case में हाईकोर्ट के आदेश के बाद उनकी गिरफ्तारी हुई। उनके साथ सात अन्य लोगों की भी गिरफ्तारी हुई थी। इनमें कुछ आरोपी राजस्थान के हैं। राजस्थान के आरोपियों ने संजीव भट्ट पर झूठा केस दायर कर उनसे पैसे ऐंठने का आरोप लगाया था। इस पर उनकी पत्नी ने फेसबुक पर पोस्ट डालते हुए लिखा था कि एक व्यक्ति को एक साल से अधिक समय तक जेल में रखने को कैसे सही ठहराया जा सकता है, वो भी 23 साल पुराने एक मामले में जिसे बदले की भावना और अपनी सुविधा से दोबारा खोला गया है। उन्होंने लिखा है कि संजीव भट्ट को अभी भी जेल में रखा गया है और उन्हें जमानत के एक बुनियादी नागरिक अधिकार से भी वंचित रखा गया है। उनका अपराध सिर्फ इतना था कि उन्होंने ईमानदारी से अपनी ड्यूटी की। फिर साल 2019 में प्रभुदास वैसनानी वाले केस में इन्हें उम्र कैद की सजा सुना दी गई। उसके बाद अब इन्हें ड्रग्स प्लांट करने के केस में 20 साल की सजा सुनाई गई है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दें और आपकी क्या राय है वो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और ऐसे वीडियोस आपके सामने आते रहें, इसके लिए हमारे चैनल Molitics को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।